नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम फिर चर्चा करेंगे covid-19 की क्या असर दुनिया पे पड़ रहा है, खास तौर से हमारे मुल्क में। आइए पहले एक नजर डालते हैं दुनिया की हालात पे। covid-19 की अगर फिगर्स देखें तो फिगर्स इस वक्त काफी बिगड़ी हुई है। दुनिया में करीब 24 मिलियन लोग, दो टू पॉइंट फोर करोड़ के लगभग एक दो दिन में हम पहुंचने वाले हैं। इसका मतलब जो रफ्तार से ये महामारी बढ़ रही है उसमें कोई लगाम हम पा नहीं रहे हैं। एक साफ है कि दुनिया के पैमाने पे इस वक्त काफी उसी रफ्तार से बढ़ रही है जो पहले बढ़ रही थी। किन देशों में पहले बढ़ी, किन देशों में अब बढ़ रही है, ये इसमें फर्क हो सकता है, पर बढ़त में इस वक्त हम कोई लगाम पा नहीं रहे हैं, वो साफ है। देखते हैं उसमें मुल्कों की क्या हालत है। सबसे ज्यादा संख्या अमेरिका में है, करीब वो 60 लाख के आसपास पहुंच रहे हैं। इस वक्त 5.8 मिलियन है उनका फिगर। तो ये 60 लाख पे जरूर सबसे नाजुक स्थिति टोटल केसेस के हिसाब से है। पर अगर देखें कि पहला नंबर स्थान किसका है जो नए केसेस का, तो हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं, करीब 2-3 हफ्ते से हिंदुस्तान का वहां पहला दर्जा देख सकते हैं। और इस वक्त अमेरिका के हर दिन के जो नए केसेस है हमसे करीब लगभग आधे हैं। तो ये जो रफ्तार है हमारी, ये हम देखेंगे उसकी क्या विशेषताएं हैं, कहां कहां पर ज्यादा फैली है। पर साफ है कि हिंदुस्तान की नंबर्स अभी भी लगातार बढ़ रही है। और अगर हम देखें नए डेथ्स जो है, पिछले 24 घंटे में कितने लोगों की मौत हुई है, तो उसमें भी हमारा नंबर सबसे आगे है। 846 हमारा फिगर्स है वर्ल्डोमीटर के चार्ट में। और इसके बाद अमेरिका 430, 495 ब्राजील और 644 मेक्सिको है। पर हमारा फिगर इसमें एकदम पहला स्थान पे है। तो ये रफ्तार जो बता रही है कि हमारे यहाँ भी इसकी बढ़ोतरी जारी है। हम देखेंगे कहाँ और किस रफ्तार से हम बढ़ रहे हैं। सिर्फ जो एक्टिव केसेस उसको अगर हम देखें भारतीय स्टेट्स में, तो देखेंगे कि लगभग हर स्टेट में कर्व थोड़ा सा फ्लैट होने की नजर आ रहा है। ऐसा नहीं है कि जैसे पहले बढ़ोतरी थी उसी रफ्तार से सभी स्टेट्स जो ज्यादा अफेक्टेड है उसमें बढ़ोतरी है। पर अगर हम देखेंगे कि देशों की स्थिति क्या है, उसमें देखेंगे देखेंगे कि जैसे ये सिलेक्टेड देशों की है, उस पर अगर हम देखते हैं जो एक्टिव केसेस है उस पर हमारा रफ्तार अभी भी जारी है। ये देखिए नए केसेस, नए केसेस की रफ्तार हमारी अभी भी जारी है। और इसका मतलब है कि जो स्लोप जिसे कहते हैं कि किस रेट पे ये फिगर्स डबल करती है, वो अगर हम देखें तो देखिए हमारा जो फिगर्स है अभी हम यहाँ पर हैं, करीब हमारा यहाँ पर 30 लाख के लगभग हम पहुँच चुके हैं। 30 लाख की फिगर जो हमारी है, इस पे हम डबलिंग रेट की बात करते किस रफ्तार से हम अपने फिगर्स को डबल कर रहे हैं। अगर ये देखें तो करीब 30 दिन पहले हमारी फिगर यहाँ पर इसके आधे थे। तो ये जो फिगर है अभी 136 दिन हम काउंट करते हैं इटली से, जीरो डेट इटली को मानते हैं क्योंकि वहाँ 100 बीमार लोग कब उस दिन मिले, किस डेट पे, इसके बाद हम दूसरे मुल्कों को उससे ऑफसेट करते हैं कि कितने दिन बाद वहाँ 100 लोग मिले बीमार, तो उस, उस हिसाब से हम इटली के पीछे हैं। कितने पीछे हैं? इटली का अगर जीरो डेट मानते हैं तो हमारा जो फिगर है वो आता है 20 दिन पीछे। इसीलिए 136 दिन अगर फिगर देखें तो जीरो डेट के बाद 136 दिन में हमारा करीब वहाँ पर 15 लाख पहुँचा था उस दिन, और आज हम करीब तीस लाख चवालीस हजार में पहुँचे, 15 लाख 30 लाख, ये दो फिगर्स है। अगर एक सौ बासठ दिन जीरो डेट के बाद में हम तीस लाख चवालीस हजार में पहुँचे हैं तो इसका आधा फिगर जो हमारा है जीरो डेट के 136 दिन के बाद मिलता है। इसका मतलब हम करीब 26 दिन में अपना डबलिंग इस वक्त कर रहे हैं। इसका मतलब 25 की 25 या 30 दिन में हमारे ये फिगर भी डबल हो जाएगा। तो हमारी डबलिंग रेट जो है, मतलब कि 25-30, मतलब एक महीने के अंदर हमारे इससे दुगना फिगर होने वाला है, अगर यही रफ्तार बरकरार रही तो। तो देखते हैं कहां कहां पर इसका प्रभाव पड़ रहा है। मैप को देखते हैं। अगर हम मैप को देखें, एक्टिव केसेस की ये मैप है। एक्टिव केसेस मतलब कितने लोग इस वक्त बीमार हैं।
एक्टिव केसेस करीब करीब इस वक्त सात लाख है। क्यों? कि ज्यादातर जो लोग बीमार पड़ते हैं ये तो ठीक हो जाते हैं, नहीं तो उनकी मौत हो जाती है। बीमार सात दस दिन पंद्रह दिन से ज्यादा लोग रहते नहीं हैं। सात दस दिन में जो माइल्ड केसेस है वो ठीक हो जाते हैं। बीमार अगर ज्यादा हो जाता है पंद्रह बीस दिन पच्चीस दिन भी हो सकता है। तो सीरियस केसेस को अगर अगर देखें तो उनका रेजोल्यूशन भी बीस पच्चीस दिन में हो जाता है। तो ये सब देखते हुए जाहिर है कि क्योंकि ये बीमारी अभी करीब करीब चार साढ़े चार महीने से हमारे यहाँ चल रहा है, तो इस पे ज्यादातर लोग जो बीमार पड़े थे ठीक हो गए हैं, ये तो उनकी मौत हो चुकी है। इसका मतलब एक्टिव केसेस की संख्या टोटल केसेस से काफी कम होगा। जितने वक्त बढ़ेगा ये रेशियो जारी रहेगा। तो इसीलिए न्यू केसेस को देखें जरा, तो न्यू केसेस में हम देखेंगे कि अगर प्रांतों की नजर नजर लगाएं तो देखेंगे जिन प्रांतों में पहले फैला था वही प्रांतों में भी अभी भी फैलाव इसका है। महाराष्ट्र सबसे ज्यादा था पहले, अभी भी है। कर्नाटका, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, इन सब मुल्कों में पहले हमने, इन सब प्रदेशों में हमने देखा था कि काफी संख्या पहले भी था, अभी भी इन जगहों पर ज्यादा संख्या है। पर खासियत अब यह है कि पहले शहरों में ज्यादा इसका प्रभाव था, जो urban centres, major urban centres है, उनमें प्रभाव था। आज अगर शहरों के देखें, देखेंगे शहरों के कर्व काफी फ्लैट है, जैसे पहले बढ़ती हुई कर्व थी, जैसे अभी मुंबई है, देखिए मुंबई के कर्व काफी फ्लैट है, दिल्ली की कर्व काफी फ्लैट है। करीब अभी लगभग न्यू केसेस को अगर देखेंगे तो देखेंगे आप कि करीब लगभग सभी जगहों पे शहरों में संख्या कम हो रहा है, चाहे वो दिल्ली हो। ये देखिए दिल्ली की ग्राफ नीचे आ रही है, इसके बाद इस वक्त फ्लैट है, हर रोज करीब हजार लोग मिल रहे हैं इस पे बीमार। पर अगर पहले की देखेंगे तीन साढ़े तीन हजार लोग हर रोज बीमार मिलते थे। उस इस वक्त देखें अगर आप मुंबई, मुंबई शहर में जो काफी पहले बीमार आते थे, करीब डेढ़ हजार लोग दिन में बीमार आते थे, अब देखेंगे काफी स्टेडी रहा है। इस वक्त ये साढ़े सात सौ के लगभग फिगर आ रहे हैं। और हैदराबाद ये भी काफी नीचे जा रहा है, पहले से देखिएगा हैदराबाद में करीब पंद्रह सौ के लगभग थे, अब जो बारह सौ तेरह सौ, अब जो जाके ये करीब करीब तीन सौ के लगभग है। टेस्टिंग हैदराबाद में पहले भी हमने कहे हैं, कह रहे, कहते थे कि टेस्टिंग वहां कम हुई है। अब देखते हैं दिल्ली चेन्नई की हालत, चेन्नई 2000 में था, अभी भी चेन्नई में इस वक्त जो है करीब 1100 लोग बीमार पड़ रहे हैं हर रोज। These are new cases. तो नए केसेस की संख्या शहरों में कम हो रही है, पर अगर टोटल न्यू केसेस को देखेंगे तो देखेंगे उसमें कोई उस तरह से खास कम होने की संख्या नहीं आ रही है। न्यू केसेस में देखेंगे कि बढ़ोतरी जारी है। तो ये बढ़ोतरी अब कहाँ से आ रही है? तो ये साफ है कि न्यू केसेस की जो संख्या आ रही है, जैसे महाराष्ट्र है, ये पुणे और मुंबई, यहाँ पर संख्या थोड़ी सी उस पर लगाम हम पा लिए हैं, पर दूसरे डिस्ट्रिक्ट जो लगवा इलाके हैं, जो शहर के लगवा इलाके डिस्ट्रिक्ट्स है, वहाँ फैली है और उससे धीरे धीरे दूसरे जगहों पे फैल रही है और जो छोटे शहर थे उनमें भी अब ये फैलना शुरू हुआ है। इसीलिए शहरों की स्थिति में थोड़ी सी ठीक नजर अगर देखें तो लगता है कि थोड़ी ठीक हो रही है, पर उसके साथ साथ दूसरे जगहों पे हालात बिगड़ती जा रही है। तो हमारे यहाँ पर इसीलिए हम अभी भी इस बीमारी बीमारी पे हम काबू नहीं हो कर पाए। इस पे और एक चीज बताने की है कि छोटे शहरों में, छोटे कस्बों में टेस्टिंग उस उस हाल, उस उस लेवल पे नहीं हो रहा है। इसीलिए जो शहरों में जिसके वजह से हम इसको कंट्रोल कर पाए हैं, क्वारंटाइन करना, ट्रेसिंग करना, कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग करना, तुरंत टेस्टिंग बढ़ा के पता करना कहाँ कहाँ पे ये बढ़ी है, तो इसके वजह से हम उस पर एक तरह से हम कुछ कंट्रोल ला पाए। पर यह चीज छोटे शहरों में, छोटे कस्बों में या गांव में नहीं होने वाला है और इसीलिए इस वक्त हमारा रफ्तार जो है लगभग उस पहले से थोड़ा तो कम हुआ है, खास कम होने में नजर नहीं आ रहा है। दूसरी बात और एक चीज हमें समझना पड़ेगा, शहरों में जो सेरो प्रेवलेंस स्टडी बता रहा है कि इलाकों में बहुत लोगों की क्योंकि इन्फेक्शन हो चुकी है, इसीलिए उनके पास प्रोटेक्शन है, दोबारा उनको शायद covid-19 कम से कम तीन छः नौ महीने में नहीं होगा, तो इसीलिए एक प्रोटेक्शन है। और इसीलिए क्योंकि एंटीबॉडीज उन, उनके शरीर में है, इसीलिए वो दोबारा वो इन्फेक्टेड दोबारा नहीं होंगे। इसका मतलब है कि अगर 30% दिल्ली शहर में जैसे नहीं बीमार पड़ेंगे, ये एक जगह पर नहीं है, ये फैला हुआ नहीं है, कुछ जगहों पर कॉन्सेंट्रेटेड है जहां पर बीमारी ज्यादा हुई है, इसीलिए वहां पर एक प्रोटेक्शन है। इसीलिए भी शहरों में इसका प्रभाव या संख्या एक तरह घटना शुरू हुआ है नए इन्फेक्शंस की, और यही चीज दूसरे जगहों पर होने में अभी भी काफी वक्त लगेगा, क्योंकि 4 से 5% से ज्यादा सेरो प्रेवलेंस स्टडी से लग रहा है कि छोटे शहरों में, छोटे कस्बों में, छोटे गांव में ये नहीं होने वाला है। इसीलिए एपिडेमिक महामारी की प्रभाव अभी भी देश में चलेगा। जब तक वैक्सीन नहीं आएगा तब तक चलेगा। हम वैक्सीन की चर्चा करना चाहते हैं पर उसके लिए अलग वक्त लगेगा। इतना ही बताएंगे आज कि वैक्सीन जितने कैंडिडेट वैक्सीन कहते हैं वो दुनिया में एंटीबॉडी प्रोड्यूस कर रहा है, शरीर में एंटीबॉडीज बन रहा है। इसका मतलब वैक्सीन से प्रोटेक्शन कमोबेश मिलेगा। कौन सा वैक्सीन कितना सफल होगा वो देखना पड़ेगा, क्योंकि स्टेज थ्री ट्रायल्स सभी वैक्सीन की इस वक्त बाकी है। छोटे मोटे छुटपुट ढंग से शुरू भी हुआ है, जुलाई से अगस्त में कुछ ट्रायल्स शुरू हुए हैं, पर मोटे तौर पे ये ट्रायल्स तीन से चार महीना और चलेंगे जब तक हमें पता चलेगा कौन सा वैक्सीन कैंडिडेट्स इस पे खड़े उतर रहे हैं। कुछ इस पे सफल होंगे, कुछ पार्शियली सफल होंगे, कुछ शायद सफल नहीं होंगे। पर इसका सफलता के बाद भी एक बड़ी चुनौती ये होगी कि कैसे साढ़े सात बिलियन जो लोग हैं दुनिया में उसको कैसे वैक्सीनेट करें, किनको पहले वैक्सीनेट करें और किसको बाद में करें, और उसके साथ साथ किन देशों को वो वैक्सीन पहले मिलेगा और उन देशों में भी किन लोगों को वो वैक्सीन पहले मिलेगा। इनको हम फ्रंट लाइन वर्कर्स कहते हैं, चाहे वो health वर्कर्स हो, चाहे एसेंशियल सर्विसेज जो हमको देते हैं, बिजली, पानी, सफाई, वो हो, उनको पहले मिलेगा। ये तो सबसे जिनके पास पैसा है, पैसे के बल से ये निर्धारित होगा किनको मिलेगा। जहां पर महामारी, जिन देशों में महामारी ज्यादा है उनको मिलेगा या पहले मिलेगा उन देशों को जिनके पास पैसे है। ये चुनौती हमारे सामने है। क्या हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे इन चीजों का एक ह्यूमैनिटेरियन दृष्टिकोण से, मानविक दृष्टिकोण से इसका मुकाबला करेंगे या सिर्फ मुनाफा और जिसे कहते हैं वैक्सीन नेशनलिज्म इसका खेल होगा? इसकी चुनौती हमारे सामने इस वक्त है और इसमें हमारा मुल्क, हमारा देश, हमारा सरकार क्या कर रही है, इस पर नजर रखने की जरूरत है। आज के लिए इतना ही। NewsClick में covid-19 का हम चर्चा और भी करते रहेंगे और हमारे पास वैज्ञानिक भी हैं, सत्यजीत रथ है जिसको हम NewsClick में रेगुलरली हफ्ते में एक बार इंटरव्यू करते हैं। हम अगले चर्चा उनके साथ भी करेंगे कि क्या वैक्सीन नेशनलिज्म से हम कैसे उतर सकते हैं और हमारे पास क्या-क्या जरिए है। आज के लिए इतना ही, देखते रहिएगा NewsClick.